इस टॉपिक के अंदर हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसके अंदर बताया गया है कि आप प्रैक्टिकली उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को और ख़ुद किस तरीके से टेक्नोलॉजी को यूज़ किया है बच्चों के साथ एक किताब को पढ़ते हुए। और जब हम स्टोरी बुक्स पढ़ते हैं, लैंग्वेज डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, तो तब किस तरीके से हम टेक्नोलॉजी इन्फ्यूज़ कर सकते हैं विद एग्जाम्पल। तो आ, सबसे पहले जब हम इस स्टडी को पढ़ने जाएंगे जो डेल्टा ने लिखी है 2013 में, और इस स्टडी का नाम है Engaging Children in Close Reading Multimodal Commentaries and Illustration Remix. इसके अंदर हम देखेंगे कि बुनियादी तौर पे वो कौन सी स्किल है जो बच्चों में डेवलप करना चाहते हैं, आ, उनकी एज के मुताबिक क्या वो स्किल है। डेफिनेटली वो करिकुलम से है, कोर्स आउटलाइन से है, लर्निंग ऑब्जेक्टिव से है, और वो लैंग्वेज की स्किल है। और ये देखते हैं कि वो लैंग्वेज की क्या स्किल है और वो कैसे डेवलप करेंगे। तो उस स्किल का नाम है Close Reading या एनालिटिकल रीडिंग। और इसमें टेक्नोलॉजी वो कैसे इन्फ्यूज़ करेंगे ये हम बाद में पढ़ेंगे, पहले देखते हैं कि Close Reading होती क्या है। Close Reading या एनालिटिकल रीडिंग बुनियादी तौर पे बच्चे शुरू कर देते हैं पढ़ना। मोस्ट ऑफ the time हमारे पास जो बच्चे ग्रेड थ्री के अंदर एंटर होते हैं वो नॉवेल्स पढ़ना शुरू कर देते हैं। और जैसे ही नॉवेल्स आते हैं, चाहे वो आपके नॉवेल्स जो हैं फ़िक्शन से रिलेटेड हों या नॉन फिक्शन से रिलेटेड हों, वो नॉवेल्स और वो एक्सपेंडेड स्टोरीज़ जो हैं वो बच्चों से किसी और किस्म की मेंटल कैपेबिलिटीज़ रिक्वायर्ड करती हैं। आप थर्ड ग्रेड से ऑनवर्ड बच्चों की वो मेंटल कैपेबिलिटीज़ रिक्वायर्ड होती हैं। अब उस लिटरेचर को पढ़ने के लिए, चाहे वो नॉन फिक्शन है, डीपर लेवल की बच्चों को नॉलेज चाहिए होती है अक्रॉस the discipline. आप उन कहानियों को पढ़ने के लिए बच्चों को थोड़ा सा हिस्ट्री का नॉलेज भी चाहिए होता है, कुछ जियोग्राफी के बारे में भी पता होना चाहिए होता है, कुछ एडवांस लेवल की एकेडमिक लैंग्वेज स्किल्स भी उनको आनी चाहिए ताकि वो उस नॉवेल्स और कहानियों में जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है उसको वो समझ सकें, कॉम्प्रीहेंड कर सकें। और उनको फिगरेटिव और एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग भी रिक्वायर्ड होती है। अब ये नॉवेल्स और कहानी पढ़ने के लिए जो इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं, जैसे higher knowledge level across the discipline है, आपके एडवांस एकेडमिक लैंग्वेज है, स्किल्स हैं, फिगरेटिव एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, ये तीनों चीज़ें हमें इसलिए चाहिए कि जब हम एक कहानी पढ़ रहे होते हैं तो हम उसके बारे में प्रेडिक्शन कर सकें कि इस कहानी में आगे क्या होगा या इस कहानी में आगे क्या क्या कुछ हो सकता है, हम इन्फर कर सकें या हम मकसद जान सकें डीपर लेवल पर जाके कि ऑथर ने ऐसा क्यों कहा। उन ग्रे लाइंस को भी फाइंड आउट कर सकें जो कि ऑथर ने डायरेक्टली कहानी में नहीं लिखी हैं, आपको इलस्ट्रेशंस में नज़र नहीं आ रही। तो हम इसको कहते हैं Close Reading और एनालिटिकल रीडिंग। जैसे जैसे बच्चे आगे ग्रेड में जाते जाते हैं और कॉम्प्लेक्स किस्म के हमारे सामने कहानियाँ आती हैं, टेक्स्ट आता है, उतनी ही बच्चों को डीपर मेंटल स्किल्स रिक्वायर्ड होती हैं। यही mental skill, higher knowledge level across discipline, language, academic language पे कमांड, चाहे वो उर्दू की हो या अंग्रेज़ी की हो, फिगरेटिव और एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग के लिए।
Close reading के अंदर जो टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती हैं उसका जो पर्पज़ है बुनियादी तौर पर इस टीचिंग मेथड का, उसका पर्पज़ ये है कि जब टीचर बच्चों को Close Reading टेक्निक में पढ़ाए तो बच्चे ज़रूर टेक्स्ट को रिस्पॉन्ड करें और एनालिटिकली रिस्पॉन्स करें। इसका मतलब है वो टेक्स्ट को एनालाइज करें और अपने कमेंट्स दें, अपने डायलॉग्स दें और डिस्कशन का हिस्सा बने और बताएं कि इस टेक्स्ट के अंदर क्या हो रहा है जो डायरेक्टली उस टेक्स्ट में नज़र नहीं आ रहा, उसको मज़ीद खोल के देखें। सो uh, बुनियादी तौर पे ये जो आर्टिकल लिखा गया है इसका मकसद ये है कि ये पता किया जा सके कि टीचर्स कैसे बच्चों की ये जो एनालिटिकल स्किल्स हैं और एबिलिटीज़ हैं इनको सपोर्ट कर सकते हैं Close Reading के थ्रू, और इसके साथ किस चीज़ को इंटीग्रेट करेंगे, टेक्नोलॉजी को। कैसे टीचर्स टेक्नोलॉजी को और Close Reading को इंटीग्रेट करें ताकि वो बच्चों के एनालिटिकल रीडिंग स्किल्स को डेवलप कर सकें, ये पर्पज़ है। अब इसमें मज़ीद Close Reading के बारे में पढ़ते हैं। Close Reading में होता क्या है एक्चुअली? Close Reading के अंदर बुनियादी तौर पे आप एक छोटा सा टेक्स्ट ले सकते हैं, आ, वो टेक्स्ट भी हो सकता है, वो कोई इलस्ट्रेशन भी हो सकती है, वो कोई सिंगल कोटेशन भी हो सकती है, डिपेंडिंग अपॉन कि वो कितना बड़ा टेक्स्ट है। और हम उसको एक दफ़ा पढ़ने के बाद दोबारा दो से तीन दफ़ा फोकस्ड होके पढ़ते हैं। आ, जब आप एक ही टेक्स्ट को दो से तीन दफ़ा पढ़ते हैं तो बच्चे जो हैं वो जो उसकी पहली दफ़ा पढ़ के बेसिक अंडरस्टैंडिंग उनमें डेवलप हुई होती है वो उससे और हायर ऑर्डर पे जाते हैं जब सेकंड दफ़ा उसे पढ़ते हैं। जब तीसरी दफ़ा उसे पढ़ते हैं तो वो मज़ीद उसके बारे में सोचते हैं और बेहतर एनालिटिकल अंडरस्टैंडिंग उनकी उस टेक्स्ट के बारे में डेवलप होती है। अब आपने जो भी टेक्स्ट लिया है या कोटेशन लिया है, ये डिपेंड करता है कि उसकी लेंथ क्या है, ये भी डिपेंड करता है कि बच्चों की उम्र क्या है और ग्रेड कौन सा है। आ, जब आप उसको ले लेते हैं तो उसके बाद हम उसको दो से तीन दफ़ा बच्चों के साथ फोकस होके रीड आउट करते हैं। जो हमारा बुनियादी लर्निंग ऑब्जेक्टिव होता है इस एक्टिविटी के अंदर वो ये होता है कि हम लैंग्वेज को एनालाइज कर रहे हैं और लैंग्वेज से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें होती हैं जिसका आप एनालिसिस बच्चों के साथ बैठ के कर सकते हैं और उनमें ये स्किल्स डेवलप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ एक एग्जांपल लिखी है, इमोशनल रिस्पॉन्स कैसा है लैंग्वेज के अंदर, तो ये भी एक गोल हो सकता है। जब हम छोटे बच्चों के साथ Close Reading करते हैं तो it is so good कि अगर वो पिक्चर बुक्स हों, और क्योंकि पिक्चर बुक के अंदर बच्चे बहुत ही आराम से इलस्ट्रेशन को एग्जामिन कर सकते हैं और टेक्स्ट को भी पढ़ सकते हैं। टेक्स्ट छोटा होता है, बड़ा बड़ा लिखा होता है और बिल्कुल टू the point होता है और उसकी लेंथ भी छोटी होती है। इस तरीके से बच्चे ना सिर्फ टेक्स्ट को देखते हैं बल्कि इलस्ट्रेशंस को भी देखते हैं और उसकी बहुत से फीचर्स को देखते हैं कि उनमें टेक्सचर कैसा है, कलर है, लाइन है, मीडिया है, लेआउट है, और वो अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं कि वो जो टेक्स्ट में नहीं लिखा वो इलस्ट्रेशन में मैसेज कहाँ छुपा हुआ है और वो क्या हो सकता है। जब हम Close Reading करते हैं तो Close Reading के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जिसको हम कहते हैं मेकिंग नोट्स या नोट्स मेकिंग। आ, इसके अंदर क्या होता है, हमारे पास most of the time sticky notes मौजूद होते हैं। बच्चे उस टेक्स्ट को पढ़ते हैं या उस कोटेशन को पढ़ते हैं और आप उनके साथ दो तीन दफ़ा उसे रीड आउट करते हैं। तो बच्चे स्टिकी नोट्स के ऊपर अपने सवालात लिखते हैं या अपने आइडियाज़ लिखते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं। स्टिकी नोट्स भी हो सकते हैं, उनके लर्निंग लॉग्स भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन स्कूल में क्या चीज़ मौजूद है।
स्टिकी नोट्स पे इन नोट्स को लेना, अपने ख्यालात लिखना टेक्स्ट के बारे में, कोटेशन के बारे में, आइडियाज़ लिखना, उसको एनालाइज करना, इसको हम एनोटेशंस कहते हैं या एक्सप्लेनेशंस कहते हैं। एक्सप्लिकेशंस क्या होती हैं? हम इसके हम कहते हैं कि इसको फोकस करके अंडरलाइन करना और स्पेसिफिकली सोचना आ, उस कोटेशन, उस फ्रेज़ या उस टेक्स्ट के बारे में, और उसके बारे में सोचते हैं। जब हमें जो भी आइडियाज़ आते हैं, जो भी एक्सप्लेनेशन आती हैं, उसको हम स्टिकी नोट्स पे लिख लेते हैं। ये जो एक्सप्लेनेशंस हैं, आ, ये बच्चे जब हम रीडिंग के बाद आपस में डिस्कशन करते हैं तो बच्चे उसे एज अ एविडेंस टेक्स्ट के साथ मैच करके अपनी आर्ग्यूमेंट डेवलप करते हैं और उसको जब आप रिटन असाइनमेंट देते हैं तो बच्चे उन स्टिकी नोट्स को एज अ एविडेंस अपने रिटन नोट्स में और असाइनमेंट्स में भी प्रेजेंट कर सकते हैं। सो इन बिटवीन और क्या हो सकता है स्टिकी नोट्स के साथ? डेफिनेटली टीचर्स जो हैं सवालात कर सकते हैं, वो सवालात जो बच्चे को गाइड करें कि उन्होंने कहाँ सोचना है और कैसे सोचना है, ताकि बच्चे उन सवालात से उनको एक डायरेक्शन मिल सके उनकी सोच को, और फिर वो अपनी एनालिटिकल थिंकिंग उसके मुताबिक डेवलप कर सकें।